फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Transformer में यूज़ होने वाले PRV के बारे में, यानी कि Pressure Relief Valve के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि Transformer में PRV होता क्या है, PRV का फंक्शन क्या होता है, PRV हम लोग लगाते ही क्यों है Transformer में, और PRV का ऑपरेटिंग प्रेशर कितना रहता है इंडस्ट्रीज में, ये सब कुछ आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का टॉपिक इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी Transformer के बारे में बात होती है तो या तो Transformer के वर्किंग से रिलेटेड डिस्कशन होते हैं या तो Transformer की टेस्टिंग से रिलेटेड बातचीत की जाती है। पर Transformer का जो PRV है ये एक ऐसा डिवाइस है जिसके बारे में कॉमनली आप कहीं पर भी बात नहीं करेंगे। इसलिए भी आज का ये टॉपिक ज़रूरी है क्योंकि Transformer के PRV के बारे में भी एक ओवरव्यू नॉलेज आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों, अगर कोई एक दो सेंटेंस में आपसे ये पूछे कि PRV का बेसिकली Transformer में फंक्शन क्या होता है, तो आप उसे ये बता सकते हैं कि Transformer टैंक में जब भी एक्सेस प्रेशर बिल्डअप होता है तो उस एक्सेस प्रेशर को रिलीज करने के लिए जिस डिवाइस का हम लोग यूज़ करते हैं उसको Pressure Relief Valve या Pressure Relief Device कहा जाता है। इसको PRV और PRD दोनों नाम से बोलते हैं। अब दोस्तों, आपके माइंड में सवाल यह आएगा कि Transformer टैंक के अंदर एक्सेस प्रेशर बिल्डअप ही क्यों हो रहा है, Transformer टैंक के अंदर ऐसा क्या हो रहा है जिसके वजह से एक्सेस प्रेशर बिल्डअप होने की कंडीशन अराइज हो रही है। तो देखिए, Transformer में जब भी कोई इंटरनल इलेक्ट्रिकल फॉल्ट होता है, जब भी कोई सीवियर इलेक्ट्रिकल फॉल्ट होता है Transformer के इंटरनल सर्किट में, तो उस वजह से Transformer का जो ऑयल है ये डिकम्पोज होने लगता है, Transformer का जो ऑयल है ये इवापोरेट होने लगता है, Transformer के अंदर आर्क प्रोड्यूस होता है। ये सारी चीज़ों के वजह से Transformer के टैंक के अंदर प्रेशर बिल्डअप होता है। अब Transformer का जो टैंक है ये पूरी तरीके से एनक्लोज्ड है, इसलिए हमें एक ऐसे डिवाइस की रिक्वायरमेंट है कि जब भी Transformer टैंक के अंदर ऑयल का डीकम्पोजिशन होगा, ऑयल इवापोरेट होने लगेगा और आर्क प्रोड्यूस होगा, तो उस केस में एक्सेस प्रेशर को रिलीज करने के लिए हमें एक डिवाइस की रिक्वायरमेंट होती है और यही काम Transformer में Pressure Relief Valve करके देता है। अब दोस्तों, आपके माइंड में सवाल आएगा कि Pressure Relief Valve एक्चुअल में काम कैसे करता है। तो जिस PRD की हम लोग बात कर रहे हैं, Pressure Relief Device की बात कर रहे हैं, ये बेसिकली Transformer के टॉप मोस्ट पोर्शन में आपको लगा हुआ दिखेगा। Transformer टैंक के अपर पोर्शन में हम लोग PRD को लगाते हैं। अब इसमें बेसिकली एक स्प्रिंग होता है और एक प्लेट होती है जो ओपन और क्लोज होके प्रेशर को रिलीज करने का काम करती है। अब जब भी Transformer टैंक के अंदर प्रेशर जनरेट होगा, जब भी ऑयल का डीकम्पोजिशन होगा, ऑयल इवापोरेट होगा, उस वजह से Transformer टैंक में प्रेशर बिल्डअप होगा। अब जब भी Transformer टैंक में हाई प्रेशर बिल्डअप होगा तो इस प्रेशर के वजह से PRD की जो स्प्रिंग है ये स्प्रिंग कॉम्प्रेस्ड होगी, और जब भी ये स्प्रिंग कॉम्प्रेस्ड होगी तो PRD की जो प्लेट है ये ओपन होगी। प्लेट ओपन होने से जो भी एक्सेस प्रेशर है वो रिलीज हो जाएगा। जैसे ही आपके Transformer का एक्सेस प्रेशर रिलीज हो जाए, जैसे ही प्रेशर की वैल्यू आपके प्रीसेट वैल्यू से कम आ जाए, वैसे ही आपका जो स्प्रिंग है, PRD में हम जो स्प्रिंग यूज़ कर रहे हैं, ये स्प्रिंग वापस से रिलीज होना शुरू होगा, अपने ओरिजिनल पोजीशन पर जाना शुरू होगा।
जिसके वजह से जो प्लेट ओपन हुई थी अब वो प्लेट वापस से क्लोज होने लगेगी और आपका जो प्रेशर रिलीज वॉल्व है ये वापस से पूरी तरीके से क्लोज हो जाएगा। इसलिए दोस्तों ये पूरी तरीके से ऑटोमेटिक सिस्टम है। पहले जो प्रेशर रिलीज डिवाइस आते थे ये अगर एक बार ओपन हो जाए तो ये अपने आप क्लोज नहीं होते थे, पर आजकल जो PRD हम लोग यूज़ कर रहे हैं ये ऑटोमेटिकली ओपन भी हो जाते हैं और जब भी एक्सेस प्रेशर रिलीज हो जाए तो ये अपने आप अपने ओरिजिनल पोजीशन पर भी आ जाते हैं, Pressure Relief Valve अपने आप क्लोज भी हो जाता है और ये सब कुछ एक स्प्रिंग टेंशन के प्रिंसिपल पर किया जाता है। अब दोस्तों एक सवाल ये भी आता है कि Transformer में अगर PRD ऑपरेट हो जाए, Pressure Relief Valve अगर ऑपरेट हो जाए तो उससे होगा क्या? देखिए, अगर आपके Transformer में इंटरनली कोई सीवियर इलेक्ट्रिकल फॉल्ट होता है जिसके वजह से PRD ऑपरेट हो जाता है तो आपका सर्किट ब्रेकर तुरंत इसे सेंस कर कर ट्रिप कर देगा। देखिए, Transformer में हम लोग जो PRD लगाते हैं इसकी वायरिंग हम लोग रिले और सर्किट ब्रेकर में भी करते हैं ताकि Transformer में कोई भी इंटरनल फॉल्ट हो, अगर PRD ऑपरेट होता है तो उसका एक अलार्म भी आपके पैनल में जनरेट होगा और आपका पैनल इसे सेंस करके सर्किट ब्रेकर को ट्रिप भी करेगा। अब दोस्तों एक सवाल ये भी रह जाता है कि इंडस्ट्रीज में बेसिकली कितना प्रेशर बिल्डअप होने पर Transformer का PRD ऑपरेट होता है। इसका मतलब ये है कि Transformer टैंक में कितना प्रेशर बिल्डअप हो जाए तो हमारा प्रेशर रिलीज डिवाइस काम करेगा। तो देखिए, जो Pressure Relief Valve आते हैं ये बेसिकली अलग-अलग प्रेशर लेवल पे आते हैं। इसका मतलब ये है कि 0.35 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर से 1.5 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक आपके PRD की रेंज आती है। आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, आपके एप्लीकेशन के हिसाब से कि आप जो Transformer यूज़ कर रहे हैं उसकी रेटिंग कितनी है, उसका एप्लीकेशन क्या है, किस टाइप का Transformer आप यूज़ कर रहे हैं, इन सब पर डिपेंड करेगा कि आपका जो Transformer टैंक है इसमें कितना kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर बिल्डअप हो सकता है और उसके हिसाब से आप PRD की वैल्यू को डिसाइड करेंगे। लेकिन इसकी जो रेंज है ये 0.35 से 1.5 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर के बीच में होती है और आप अपने रिक्वायरमेंट और अपने एप्लीकेशन के हिसाब से किसी भी रेंज का PRD ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों PRD से रिलेटेड अगर एक जनरल ओवरव्यू आपको मिला हो कि PRD बेसिकली होता क्या है और इसका फंक्शन क्या होता है Transformer के वर्किंग में, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.